नमस्ते, रसोईगर यूट्यूब चाइनल में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अक्षता और आज हम बनाएंगे एक स्पेशल रेसिपी जो मेरी भी बहुत फेवरेट है प्यास के पकोडे, मराठी में इसे कहते है कांदा भजी इसे बनाने के लिए 15 मिनिट लगते है और इसकी सामगरी इस प्रकार है वेशन का आटा, रिफाइन टेल, कटा हुआ प्यास यानि के कांदा, लाल चटनी, नमक, हल्दी, दनिया, और अजवाइन सबसे पहले प्यास को एक बाउल में लेके उसे सुलजा लीजिए और उसके बारिक तुकडे कर लीजिए इसमें स्वादानुसा नमक डालिए, फिर आदा चम्मच अजवा, थोड़ी सी हल्दी, दो चम्मच लालमेश फाउडर और इस मिश्रन को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए अब इसमें बेशन का आटा डालिए और दोड़ा पानी डालकर इसे सेमी सॉलिड कंसिस्टनसी होने तक मिक्स कीजिए इसमें अब थोड़ा सा धनिया डालिए अभी हम एक पैन में तेल अच्छी तरह से गरम कर लेंगे और उसमें हम यह भजिया तलेंगे कर सकता है अब हमारी भजिया तल चुकी है और ये अभी खाने के लिए रेडी है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद अगरी लेव ने ये तिया तल मेरे डाइक कीजिए और सब्सक्राइब क hyvä खाने क Grizzms अगरे खाने के सकती दोगी है करते है ус hacerine खाने कीज़ च्टकी है ै खाने के सकती कर το खाने है